अच्छा मौका ना हमें मिलेगा ना तुम्हें। खुश जाओ। khuda hafiz रहे तुम्हारा।
बॉलीवुड के एक्शन हीरो VidyutJamwal, जिनकी बेहतरीन फिल्में हम सबके बीच में आती है और हमारा मनोरंजन करती है। ऐसे में दोस्तों इनकी शानदार फिल्म khuda hafiz chapter 2, जिसको हम सभी के बीच में रिलीज कर दिया गया है। और दोस्तों इस मूवी को लगे हुए को आज दूसरा दिन स्टार्ट हो चुका है। आपको बताते चलें कि इस मूवी का जो पहला पार्ट था उसको आप डिज्नी प्लस हॉटस्टार के ऊपर देख सकते हैं। और दोस्तों उस मूवी के अंदर भी आपको बेहतरीन एक्शन, कारपेट और दोस्तों काफ़ी सारी चीज़ें देखने के लिए मिलती हैं। पर दोस्तों सवाल यहाँ पर आता है कि जहां पर इस मूवी के पहले पार्ट को डिज्नी प्लस हॉटस्टार के ऊपर रिलीज कराया गया, वहीं पर इसके दूसरे पार्ट को सिनेमा हॉल्स में रिलीज क्यों कराया गया। तो दोस्तों पहला कारण है कि इस मूवी का बजट, जी हां दोस्तों, जो पहली फिल्म थी उसका बजट था लगभग 40 से 45 करोड़ रुपए। और दोस्तों यहां पर जो सेकेंड पार्ट है इसका बजट है केवल 20 करोड़ रुपए, जिसके अंदर से इस मूवी का रियल बजट है 15 करोड़ रुपए। और इस फिल्म का पोस्ट प्रोडक्शन कास्ट का खर्चा बैठा है 5 करोड़ का, यानी कि ये फिल्म वर्ल्ड वाइडली 20 करोड़ रुपए में कंप्लीट हो चुकी थी। पर दोस्तों बात करें कि आखिरकार VidyutJamwal ने इस मूवी के अंदर काम करने के लिए फीस ली या फिर नहीं, तो आपको बता दें कि khuda hafiz chapter 2 के अंदर VidyutJamwal ने फीस नहीं ली है, क्योंकि वो इस फिल्म के खुद ही को प्रोड्यूसर है और इसी का कारण है कि इस मूवी का जो बजट है वो इतना ज़्यादा कम है। दोस्तों shivlekaOberoi की भी एक्टिंग को ऑडियंस ने काफ़ी ज़्यादा पसंद करा और अगर आपने इस मूवी का पब्लिक रिव्यू नहीं देखा तो आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगा। अगर हम बात करें कि फिल्म की ऑक्यूपेंसी कैसी बनी हुई है, तो दोस्तों फिल्म अपने दूसरे दिन की मॉर्निंग की ऑक्यूपेंसी बता रही है 2% की, आफ्टरनून की ऑक्यूपेंसी बता रही है 6% की, इवनिंग की ऑक्यूपेंसी बता रही है 4% की और दोस्तों नाइट के शोज की ऑक्यूपेंसी बता रही है लगभग 0% की। जी हाँ दोस्तों, इस मूवी के सेकेंड डे के नाइट के सभी शोज बंद कर दिए गए हैं, क्योंकि दोस्तों ऑडियंस इस मूवी को देखने नहीं आ रही, जिसका एक सबसे बड़ा कारण है कि इस मूवी को रिलीज कराया गया था थॉर लव एंड थंडर के साथ में। और आप सभी को पता है कि उस मूवी का जो बज़ है, जो क्रेज़ है, वो कितना खतरनाक बना है। और दोस्तों इस मूवी का जो स्क्रीन काउंट है वो भी लगभग 1500 स्क्रीनें मिली है, जिससे आप कह सकते हैं कि ना कि फिल्म का प्रमोशन सही से कराया गया और दोस्तों ना ही फिल्म को स्क्रीन मिली है, जिसका इफेक्ट आप इस मूवी के कलेक्शंस पे देख सकते हैं। अब अगर हम बात करें कि मूवी रिलीज होने के पहले कितने करोड़ रुपए कमा चुकी थी, तो इस, इस मूवी के digital right, satellite right, theatrical right और म्यूजिक राइट्स को बेचकर यह मूवी कमा चुकी थी लगभग 30 करोड़ रुपए। यानी कि इस मूवी को बनाने वाले सभी एक्टर, डायरेक्टर और प्रोड्यूसर प्रॉफिट में रहे, जिनको खरीदा है जी कंपनी ने। और आप सभी को पता है कि जी कंपनी ने इस मूवी को खरीदा है तो इस मूवी का नुकसान और मुनाफा भी जी कंपनी ही उठाएगी। जी हाँ, आपको बता दें कि VidyutJamwal shivlekaOberoi की बेहतरीन फिल्म khuda hafiz chapter 2 ने अपने पहले दिन कमाए थे 1 करोड़ 35 लाख रुपए। दूसरे दिन की ऑक्यूपेंसी मूवी बता दी है लगभग 1.5 करोड़ रुपए की, जिसके चलते इस फिल्म का 2 दिनों का इंडियन नेट कलेक्शन हो चुका होगा हम सभी के बीच में 2 करोड़ पिचासी लाख रुपए। और दोस्तों फिल्म का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन आ रहा है लगभग 5 करोड़ रुपए का, तो आपके ओपिनियन क्या है कि khuda hafiz chapter 2 क्या हम सभी के बीच में एक काफ़ी अच्छी ओपनिंग ले पाएगा? क्योंकि इस बार इस मूवी का जो बजट है वो काफ़ी ज़्यादा कम है और काफ़ी कम बजट होने के साथ साथ khuda hafiz chapter 2 हम सभी के बीच में हो सकती है हिट या फिर फ्लॉप, कमेंट करके जरूर बताइएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।